नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में मिशन मोड में दूर किया जाएगा सरकारी स्कूलों के बच्चे का लर्निंग लॉस। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में लर्निंग लॉस दूर करने के लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग गाइडलाइन जारी करेगा। शिक्षा विभाग पिछले दिनों हुए Jharkhand एजुकेशन कॉन्क्लेव में आए सुझावों के अनुसार गाइडलाइन तैयार कर रहा है। इस महीने के अंत तक इसे जारी कर दिया जाएगा और मई महीने से अगले दो माह के लिए मिशन मोड में लर्निंग लॉस दूर करने का काम होगा। शिक्षा विभाग हर क्लास के लर्निंग लॉस के लिए अलग अलग व्यवस्था कर रहा है। इसमें वर्कबुक भी दिए जाएंगे, जिसके आधार पर बच्चों को पढ़ाया जाएगा। बता दें, दो महीने में लर्निंग लॉस को दूर करने का अभ्यास कराया जाएगा और जानकारी दी जाएगी। Jharkhand में मंगलवार से बादल। Jharkhand में बढ़ती गर्मी के बीच लोगों को मंगलवार से कुछ राहत मिलने की संभावना है। राज्य के कई जिलों में आंशिक बादल के साथ गर्जन और हल्की बारिश की संभावना भी है। वहीं मौसम विभाग ने राज्य में लू चलने की भी चेतावनी दी है। मौसम केंद्र Ranchi के मुताबिक मंगलवार से राज्य के कई जिलों में मौसम में बदलाव दिखेगा। आंशिक बादल के साथ गर्जन और हल्की बारिश की संभावना भी जताई गई है। मंगलवार और बुधवार उन्नीस और 20 अप्रैल को राज्य के उत्तर पूर्वी भाग, देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहेबगंज के अलावा निकटवर्ती मध्य भाग, Ranchi, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी तथा रामगढ़ जिले में कहीं कहीं आंशिक बादल के साथ गर्जन और हल्की बारिश की संभावना है। Jharkhand में आदिवासी धर्म कोड की मांग तेज, 25 अप्रैल को धरना प्रदर्शन। Jharkhand में आदिवासी धर्म कोड की मांग फिर तेज हो गई है। विभिन्न आदिवासी संगठन जनसंपर्क में जुट गए हैं। मांगों को लेकर 25 अप्रैल को दिल्ली के जंतर मंतर पर एक दिवसीय धरना प्रदर्शन किया जाएगा। आदिवासी जन परिषद के राष्ट्रीय महासचिव प्रेम शाही मुंडा ने कहा है कि संपूर्ण भारतवर्ष के आदिवासियों के लिए धार्मिक एवं सांस्कृतिक पहचान है धर्म कोड। देश भर से आदिवासी समाज के लोग जंतर मंतर पर जुटकर अपनी आवाज़ बुलंद करेंगे। बता दें, कार्यक्रम में Jharkhand से पूर्व मंत्री गीताश्री उरांव और देव कुमार धान विशेष रूप से शामिल होंगे। Jharkhand के सभी राशन कार्ड धारकों को हर माह मिलेगा पाँच किलो चना दाल। Jharkhand के सभी राशन कार्ड धारकों को अब हर माह राशन में चना दाल देने की तैयारी है। इन कार्ड में गुलाबी, पीला और हरा कार्ड को भी शामिल किया गया है। इससे अंठावन लाख परिवार के साथ हरा कार्डधारी के पंद्रह लाख लाभुकों को भी लाभ मिलेगा। इस योजना को लागू करने के लिए खाद्य आपूर्ति विभाग ने प्रस्ताव तैयार कर लिया है, जिसमें हर राशन कार्ड धारकों को एक से पाँच किलो तक चना दाल दिया जाएगा। फिलहाल इस प्रस्ताव को अंतिम अनुमति के लिए कैबिनेट में भेजा जा रहा है। इसके बाद यह योजना पूरे Jharkhand के पीडीएस दुकानों में एक साथ लागू हो सकेगी।
Jharkhand पंचायत चुनाव वोटिंग के दिन बूथ के 100 मीटर बाहर रहेंगे मंत्रियों के अंगरक्षक। Jharkhand पंचायत चुनाव में धन बल के उपयोग पर रोक लगाने को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग सख्त है। कोई उम्मीदवार या अन्य व्यक्ति चुनाव के दौरान अस्त्र शस्त्र का उपयोग चुनाव को प्रभावित करने के लिए नहीं कर सकेगा। उम्मीदवारों के साथ साथ उन मंत्रियों, सांसदों, विधायकों एवं अन्य पदाधिकारियों पर भी कई पाबंदियाँ होंगे जिन्हें अंगरक्षक प्राप्त है। यहाँ तक कि मंत्री भी मतदान के दिन बूथ के 100 मीटर की परिधि में अपने अंगरक्षक नहीं ले जा सकेंगे। Jharkhand में पंद्रह दिन में रफ्तार पकड़ेगा कोरोना। राज्य में अगले पंद्रह दिनों में कोरोना के फिर से बढ़ने की आशंका जताई गई है। मरीजों की संख्या भी वर्तमान के मुकाबले दस गुना से अधिक हो जाएगी। रिम्स के विशेषज्ञ चिकित्सक डॉक्टर देवेश ने बताया कि नया वेरिएंट एक्स ई पिछले कई वेरिएंट का मिला जुला है। यह ओमिक्रोन की तरह ही ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को संक्रमित करेगा। हालाँकि गंभीर होने वाले लोगों की संख्या बता पाना अभी मुश्किल है। उन्होंने बताया कि पंद्रह दिन में सिर्फ मरीजों के मिलने की रफ्तार पता चलेगी, उसके बाद भी उस रेट के हिसाब से मरीज मिलेंगे। दिल्ली जैसे शहरों में मरीज मिल रहे हैं। अतिरिक्त मानदेय के लिए सफाई कर्मियों ने सांसद से की शिकायत। कोरोना काल में ड्यूटी करने वाले Ranchi नगर निगम के सफाई कर्मियों को अब तक अतिरिक्त मानदेय का भुगतान नहीं किया गया है। इससे नाराज सफाई कर्मियों ने सोमवार को राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश से शिकायत की। उन्होंने कहा कि उन्हें दो हज़ार रुपये अतिरिक्त वेतन देने की बात कही गई थी, लेकिन भुगतान नहीं किया गया। इस पर सांसद ने भुगतान कराने का भरोसा दिलाया। एटीएम बदलकर बुजुर्ग के खाते से निकाल लिए पैंसठ हजार रुपये। कोकर के हैदर अली रोड निवासी बिंदेश्वरी सिंह पैंसठ वर्षीय का एटीएम कार्ड बदलकर साइबर अपराधियों ने रविवार रात पैंसठ हजार रुपये निकाल लिए। उन्होंने सदर थाना में केस दर्ज कराया है। उन्होंने बताया कि वह बीओआई के कोकर स्थित एटीएम में गए थे। पैसा निकालने में परेशानी हुई तो पीछे खड़ा एक युवक आया और मदद के नाम पर एटीएम मांगा। कुछ देर बाद एटीएम में पैसा न होने की बात कहकर कार्ड बदल लिया। रोपवे हादसा के बाद सभी पर्यटन स्थलों पर इंतजाम बढ़ाने के निर्देश। देवघर रोपवे हादसा ने नींद से सो रही Jharkhand सरकार को जगाने पर मजबूर कर दिया है। बता दें, Jharkhand मंत्रालय में पर्यटन, कला, संस्कृति, खेलकूद एवं युवा कार्य विभाग की समीक्षा बैठक हुई। इस बैठक में Jharkhand के पर्यटन क्षेत्र और वहां पर्यटकों को लेकर मौजूदा सुरक्षा व्यवस्था की जानकारी ली गई। देश भर में Jharkhand का जलप्रपात हमेशा से चर्चा में रहा है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने समीक्षा बैठक के दौरान राज्य के जलप्रपात के समक्ष पर्यटकों को पर्याप्त सुरक्षा मुहैया कराने का निर्देश दिया।
गढ़वा की पहलवान बेटी प्रियंका ने कुश्ती चैंपियनशिप में जीता कांस्य पदक। किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक के गजप्रोम स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में 14 से 17 अप्रैल 2022 तक आयोजित अंतर्राष्ट्रीय ग्रैंड प्रिक्स ट्रेडिशनल स्टाइल कुश्ती प्रतियोगिता में देश का प्रतिनिधित्व कर गढ़वा की पहलवान बेटी प्रियंका कुमारी ने कांस्य पदक जीती है। प्रियंका के इस सफलता पर जिला कुश्ती संघ के सभी खिलाड़ी एवं पदाधिकारियों ने प्रसन्नता व्यक्त करते हुए खुशी जाहिर की है। पीएम मोदी 21 अप्रैल को लाल किले से देश को करेंगे संबोधित। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 21 अप्रैल को सिख गुरु तेग बहादुर के 400वें प्रकाश वर्ष के अवसर पर लाल किले से देश को संबोधित करेंगे। यह जानकारी सोमवार को केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय ने दी। इस अवसर पर प्रधानमंत्री मोदी सिख गुरु तेग बहादुर के 400वें प्रकाश वर्ष पर एक विशेष सिक्का और डाक टिकट भी जारी करेंगे। मंत्रालय ने कहा कि इस मौके पर 400 रागी शब्द कीर्तन का गायन करेंगे। इस कार्यक्रम का आयोजन संस्कृति मंत्रालय द्वारा दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के सहयोग से किया जाएगा। Ranchi के नामकुम में नाबालिग हत्या मामले में दो गिरफ्तार। Jharkhand की राजधानी Ranchi के नामकुम थाना क्षेत्र स्थित केतारी बागान एवं मुंडा गड्ढा के बीच आपसी विवाद में मारपीट कर नाबालिग अनीस कुजूर पंद्रह वर्षीय की हत्या मामले में पुलिस ने दो आरोपी को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार दोनों आरोपियों ने अपनी संलिप्तता स्वीकार करते हुए पूरी घटनाक्रम पुलिस के समक्ष बताया। Jharkhand के व्यापारियों ने मंडी शुल्क वापस लेने की दी चेतावनी। मंडी शुल्क के विरोध में Ranchi सहित पूरे Jharkhand के व्यापारियों ने चेंबर भवन में एकजुटता दिखाई। सम्मेलन में व्यापारियों ने सरकार को अल्टीमेटम देते हुए कहा कि अगर 15 मई तक मंडी शुल्क वापस नहीं लिया गया तो 16 मई से पूरे Jharkhand के खाद्यान्न व्यापार को ठप कर दिया जाएगा। साथ ही चेंबर ने चरणबद्ध तरीके से आंदोलन चलाने का निर्णय लिया। रविवार को Jharkhand राज्य कृषि उपज और पशुधन विपणन विधेयक 2022 के विरोध में पूरे Jharkhand के व्यापारी राज्य स्तरीय सम्मेलन में जुटे थे। गर्मी से बढ़ने लगे हीट स्ट्रोक के मरीज। बढ़ती गर्मी और तेज धूप के कारण लोगों को लू लगने का खतरा बढ़ गया है। इसे देखते हुए स्वास्थ्य विभाग विशेष सावधानी बरत रहा है। बड़े से लेकर छोटे अस्पतालों को अलर्ट पर रखा गया है। मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए कोविड के लिए रिजर्व रखे गए बेड को अनारक्षित करते हुए उसे लू के मरीजों के लिए सुरक्षित रखा जा रहा है। पश्चिमी सिंहभूम में सात हजार बैलेट बॉक्स उपलब्ध। पश्चिमी सिंहभूम जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त मित्तल ने सोमवार को सहायक समाहर्ता रवि जैन के साथ त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव 2022 के सफल संचालन के लिए गठित विभिन्न सेल का निरीक्षण किया।
इस क्रम में जिला निर्वाचन पदाधिकारी ने सबसे पहले सदर प्रखंड कार्यालय के बैलेट बॉक्स सेल का जायजा लिया गया। इस चुनाव के लिए जिले में इक्यावन सौ छियासी बड़ी बैलेट बॉक्स और पंद्रह सौ इक्यानवे मध्यम आकार का बैलेट बॉक्स उपलब्ध है। इन सभी मतपेटियों का मरम्मत, ग्रीसिंग और रंग रोगन किया गया है। धनबाद के बर्न स्टैंडर्ड रिफैक्ट्री के जंगल से 2000 टन कोयला जब्त। गल्फरबाड़ी ओपी क्षेत्र के गल्फरबाड़ी स्थित बंद बर्न स्टैंडर्ड रिफैक्ट्री के समीप से शनिवार की रात 10 बजे 2000 टन कोयला, तीन बाइक व एक कोयला लदे ट्रैक्टर की ट्रॉली जब्त की गई। छापेमारी ईसीएल पश्चिम बंगाल शीतलपुर के सीआईएसएफ कैंप की टीम ने की। इस दौरान अवैध खनन कराने वाले भट्टा के एजेंट, मजदूर आदि अंधेरे का लाभ उठाकर भाग निकले। कोरोना के चौथी लहर को लेकर बूस्टर डोज के आ रहे मैसेज। कोरोना टीका ले चुके 18 से उनसठ वर्ष के वयस्कों को सतर्कता डोज लेने को लेकर भी उनके रजिस्टर्ड मोबाइल पर मैसेज आ रहे हैं, लेकिन उन्हें यह टीका नहीं लग पा रहा। बता दें, 18 से उनसठ वर्ष के अधिक आयु के नागरिक मैसेज आने के बाद निजी केंद्रों का चक्कर लगा रहे हैं। दरअसल केंद्र सरकार ने इस आयु वर्ग के नागरिकों को प्री कॉशन डोज की अनुमति निजी अस्पतालों के लिए ही प्रदान की है, जिसके लिए तीन सौ पचहत्तर रुपये का भुगतान करना होगा। शिक्षक नियुक्ति मामले में शिक्षा सचिव को राहत। सुप्रीम कोर्ट से Jharkhand के कार्मिक और शिक्षा सचिव को राहत मिली है। सुप्रीम कोर्ट ने इनके खिलाफ Jharkhand हाई कोर्ट की ओर से जारी अवमानना के नोटिस पर रोक लगा दी है। इस मामले की अगली सुनवाई चार जनवरी को होगी। हाई कोर्ट के आदेश के खिलाफ राज्य सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी दाखिल की है। कार्यकर्ताओं के मान सम्मान से समझौता नहीं करेगी कांग्रेस। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने सोमवार को Ranchi जिला और Ranchi ग्रामीण क्षेत्र के कांग्रेस कार्यकर्ताओं का संवाद कार्यक्रम को संबोधित करते हुए स्पष्ट तौर पर कहा है कि कार्यकर्ताओं के मान सम्मान से कोई समझौता नहीं किया जा सकता है। संगठन सशक्तिकरण अभियान के तहत राज्य के सभी जिलों में एक साथ संवाद कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। Ranchi जिले में आयोजित कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राजेश ठाकुर एवं विशिष्ट अतिथि के रूप में जिला समन्वयक संजय लाल पासवान तथा प्रदीप उपस्थित हुए। कोरोना प्रोत्साहन राशि घोटाले में चौवन कर्मियों को लौटाना होगा पैसा। कोरोना प्रोत्साहन राशि एक माह का वेतन और मानदेय उठाने वाले स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के कोषांग के चौवन कर्मियों को राशि वापस करना पड़ेगा। राशि उनके बैंक खाते में चली गई, उन्हें वह राशि लौटानी होगी। इस मामला का खुलासा करने वाले विधायक सरजू राय ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को दोहरा पत्र लिखकर कहा है कि स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता को वे मंत्रिमंडल से बर्खास्त करें और उनके खिलाफ आपराधिक मुकदमे के तहत कार्रवाई की स्वीकृति प्रदान करें।
केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन पर एमपी कोटा पर रोक। सांसद समेत अन्य कोटे को लेकर मचे हाय तौबा के बीच केंद्रीय विद्यालय में नामांकन और क्लासेस की प्रक्रिया अधर में लटक गई है। अप्रैल का आधा माह बीत चुका है और अब तक न तो नामांकन की प्रक्रिया हुई है और न ही नए सत्र के क्लासेस की शुरुआत हुई है। जबकि गत वर्ष 20-22 मार्च तक रिजल्ट को लेकर सारी प्रक्रिया पूरी कर ली गई थी और 1 अप्रैल से क्लास भी शुरू हो गए थे। अब की बार बच्चों की पढ़ाई करीब एक माह तक बाधित हो गई। हालाँकि इसी बीच कयासों का बाजार भी गर्म है। Hemant सरकार की नई शराब नीति पर संकट। छत्तीसगढ़ राज्य की तर्ज पर Jharkhand में तैयार नई उत्पाद नीति को लेकर व्यवसायी व निवेशकों में खासा उत्साह नहीं दिख रहा। यही वजह है कि समय पूरा होने पर भी विभिन्न सेक्शन में निकाली गई निविदा प्रक्रिया में पर्याप्त संख्या में लोगों ने दिलचस्पी नहीं ली है। अब उम्मीद यही जताई जा रही है कि एक मई से पूरे राज्य में प्रस्तावित नई उत्पाद नीति लागू होने के आसार नहीं के बराबर है। हालाँकि इस विषय में उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग के अधिकारी कुछ भी बोलने से कतरा रहे हैं। Ranchi में पंद्रह दिनों में पाँच जगहों पर लगी आग। Ranchi में गर्मी की दस्तक के साथ ही अगलगी की घटनाएँ बढ़ जाती है। कहीं तंग गलियाँ, कहीं लापरवाही तो कहीं फायर फाइटिंग सिस्टम के दुरुस्त नहीं रहने की वजह से आगलगी की घटनाएँ लगातार सामने आ रही है। बता दें, पिछले पंद्रह दिनों के भीतर शहर के पाँच जगहों पर आग लगी है, जहाँ भारी नुकसान हुआ है। Ranchi रेल मंडल में ई सुविधा शुरू हुई। अब स्थानांतरण पदस्थापन में न तो मनमानी चलेगी और न ही सवाल उठेंगे, पक्षपात का कोई आरोप भी नहीं लगेगा। इस दिशा में आरपीएफ ने ई सुविधा नामक सॉफ्टवेयर विकसित कर सराहनीय पहल की है। स्थानांतरण पदस्थापन अब इसी सॉफ्टवेयर के जिम्मे होगा। बता दें, सॉफ्टवेयर के ट्रांसफर मॉड्यूल में सभी कर्मियों के नाम, उनके पदस्थापन, कार्यकाल तथा स्थानांतरण की निर्धारित अवधि आदि की उल्लेख रहेगा। Jharkhand में केंद्रीय मंत्रियों के दौरे पर नहीं लगेगी रोक। केंद्रीय मंत्रियों के Jharkhand दौरे पर रोक नहीं लगेगी। राज्य निर्वाचन आयोग मंत्रियों के सरकारी दौरे को आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन नहीं मानता। यदि वे सरकारी दौरे के क्रम में प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से चुनाव प्रचार करेंगे तो इसे आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन माना जाएगा। आयोग ने फिलहाल इसकी जिम्मेवारी उपायुक्त सह जिला निर्वाचन पदाधिकारियों को देने का निर्णय लिया है कि केंद्रीय मंत्रियों के दौरे के क्रम में आचार संहिता का उल्लंघन हो रहा है या नहीं। यदि आचार संहिता का उल्लंघन होता है तो उपायुक्त संबंधित प्राविधानों के तहत आवश्यक कार्रवाई करेंगे। धन्यवाद।